नमस्ते दोस्तों। दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ बैंक ऑफ बड़ौदा के car loan के बारे में। तो आज मैं आपको बताऊंगा आप किस तरह से बैंक of baroda से car loan ले सकते हैं, क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स हैं, क्या रिक्वायरमेंट्स हैं, किस तरह से अप्लाई करेंगे, क्या security रिक्वायरमेंट्स हैं, क्या margin है, क्या इंटरेस्ट रेट है और charges क्या हैं। इसके अलावा जो विजया बैंक है और देना बैंक है वो दोनों ऑलरेडी bank of baroda में मर्ज हो चुके हैं, तो उनके लिए भी आपको सेम प्रोसीजर अप्लाई हो सकता है। और बाकी PNB, SBI, J&K bank car loans पे हम ऑलरेडी वीडियोस बना चुके हैं, उनका लिंक आपको मिल जाएगा ऊपर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। मैं हूं आपका दोस्त रोहित, स्वागत करता हूं आप सबका टेकी पंडित में, और जुड़े रहिए हमारे साथ और भी ऐसे इंफॉर्मेशनल वीडियोस के लिए। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज का ये वीडियो। तो दोस्तों इस लोन का पर्पस जो है, आप किसी भी तरह की कार खरीदना चाहते हैं, चाहे वो हैचबैक है, सेडान है, एसयूवी है, स्पोर्ट्स कार है, लग्जरी कार है, किसी भी तरह की कार अगर आप पर्सनल यूज़ के लिए लेना चाहते हैं तो आप इस लोन स्कीम का लाभ उठा सकते हैं। लेकिन अगर आपको कमर्शियल यूज़ के लिए कोई व्हीकल चाहिए तो उसके लिए अलग से स्कीम है, पर इस स्कीम के अंडर आप खाली पर्सनल यूज़ के लिए ही व्हीकल ले सकते हैं। तो दोस्तों इसको, इस स्कीम को अप्लाई करने के दो तरीके हैं। एक तो आप ट्रेडिशनली जैसे ब्रांच में जाके करते हैं उस तरीके से आप अप्लाई कर सकते हैं, और दूसरा तरीका यह है कि आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। क्योंकि मेरे चैनल का नाम टेकी पंडित है तो मैं टेक्निकली आपको बताऊंगा कि आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। इसमें ऑनलाइन अप्लाई का ऑप्शन है। तो ये, ये जो लिंक आपके स्क्रीन पे भी डिस्प्ले हो रहा है, आप इस लिंक पे विजिट कीजिए। इस लिंक को मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगा, वहाँ से आप डायरेक्ट इस पेज पे आ जाएंगे। इस सामने आपको लेफ्ट साइड पे एक पेज फॉर्मेट दिख रहा है, इस फॉर्मेट को भरिए, सबमिट कीजिए। छोटा सा फॉर्मेट है, ज़्यादा बड़ा नहीं है, ज़्यादा सिंपल सा फॉर्म है। इसको भरिए और इसको सबमिट कर दीजिए। इसको सबमिट करने के बाद बैंक आपसे खुद कांटेक्ट करेगा, कोई अपॉइंटमेंट डेट फिक्स करेगा। उसके बाद आप मिलके जो डॉक्यूमेंट्स देने हैं दे दीजिए और आपका लोन प्रोसेस हो जाएगा। उसके बाद जो बैंक है वो फाइनेंस करता है, 90% तक का फाइनेंस आपको बैंक दे देता है।
अब देखते हैं इस लोन की eligibility criteria क्या है, कौन-कौन लोग इस लोन को लेने के लिए एलिजिबल है। सबसे पहले सैलरीड एम्प्लॉयज़, चाहे वो किसी भी तरह के सैलरीड हो, गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ हो सकते हैं, central government, state government, PSU, corporates या रेप्यूटेड कंपनीज के जो एम्प्लॉय हैं, किसी भी तरह के सैलरीड एम्प्लॉयज़ का लोन को ले सकते हैं। बिजनेसमैन हो सकते हैं, प्रोफेशनल्स हो सकते हैं लाइक डॉक्टर्स, इंजीनियर्स, फार्मर्स हो सकते हैं। किसी भी तरह का बोरोअर जिसकी रेगुलर सोर्स ऑफ इनकम है वो इस लोन को ले सकता है। इवन कि एनआरआई या पीआईओ भी इस लोन में, इस लोन को अवेल कर सकते हैं। तो मिनिमम एज इस लोन को अवेल करने के लिए जो रखी गई है वो 21 ईयर्स है और मैक्सिमम जो है 70 ईयर्स है। 70 ईयर्स के टाइम 70 ईयर्स मैक्सिमम रखी गई है कि जब 70 ईयर्स से पहले पहले आपका लोन रिपे होगा, उसके बाद में इसको लोन को आप कैरी नहीं कर सकते। उसके बाद में क्वांटम जो है, क्वांटम मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ कि 90% ये जो ऑन रोड प्राइस है उसका 90% बैंक आपको फाइनेंस कर देगा। ऑन रोड में आपकी इंश्योरेंस कॉस्ट इंक्लूड हो सकती है, registration, one time registration charges भी इंक्लूड हो जाते हैं, तो उसका 90% है। और मैक्सिमम क्वांटम जो रखा गया है इसमें 1 करोड़ है, बट ये वेरी भी कर सकता है। अब आएंगे डॉक्यूमेंटेशन पे। तो डॉक्यूमेंटेशन जो है, सबसे पहले आपको एड्रेस प्रूफ देना होगा। एड्रेस प्रूफ आपके जहां आप रहते हैं वहां का कोई valid address proof like Aadhaar card, ration ration card sorry नहीं, electricity bill, postpaid connection bill, gas connection bill, या कोई भी वैलिड पासपोर्ट भी आप दे सकते हैं, या कोई भी वैलिड आपका एड्रेस प्रूफ है आप दे सकते हैं। उसके अलावा आईडी प्रूफ देना होगा। आईडी प्रूफ में आपका पैन कार्ड, पैन कार्ड जो है वो मैंडेटरी है, क्योंकि पैन कार्ड से ही आपका सिबिल स्कोर निकलेगा, उसी पे डिपेंड करेगा कि आपको लोन मिलेगा या नहीं मिलेगा। अगर आपका सिबिल स्कोर ख़राब होगा, अगर आपने पहले कोई लोन लेके डिफ़ॉल्ट किया होगा या सिबिल में वो सब सिबिल में शो हो जाएगा। अगर आपका सिबिल स्कोर जिस तरह का होगा उसी उसी पे डिपेंड करेगा आपको कितना लोन मिलेगा और कितने परसेंट पे मिलेगा। उसके बाद में इनकम प्रूफ आपको देना होगा। तो ये जो इनकम प्रूफ है डिपेंड करेगा आप क्या काम करते हैं। अगर आप सैलरीड हैं तो आपकी इनकम प्रूफ अलग है, अगर आप बिजनेसमैन हैं तो अलग है, अगर आप फार्मर हैं तो उसके लिए डिफरेंट है। तो इनकम प्रूफ आपको आपकी इनकम पे डिपेंड कर, जो भी देख के उस तरह से आपको इनकम प्रूफ देना होगा। और एक गाड़ी का जो परफॉर्मा इनवॉइस है, जितने की गाड़ी है जो कंपनी से आप परफॉर्मा इनवॉइस लेते हैं, वो भी आपको देना होगा। तो सैलरीड के लिए सैलरी स्लिप्स आपको देनी होगी लेटेस्ट, एटलीस्ट जो तीन सैलरी स्लिप लेटेस्ट आप दे दीजिए। उसके बाद में फॉर्म सिक्सटीन आपको देना होगा लास्ट टू इयर्स का। अगर आप नॉन सैलरीड हैं तो आपको ITR return, income tax return last दो साल की देनी होगी। उसके बाद में अगर आप बिजनेस कर रहे हैं तो आपको बिजनेस के बैलेंस शीट और profit and loss statement last दो साल की आपको देनी होगी। उसके बाद अगर आप फार्मर हैं तो आपको अपना खसरा शोइंग, उसमें आप कौन सी क्रॉप लगा रहे हैं उसका प्रूफ, लैंड होल्डिंग का प्रूफ, और अगर आप कोई अलाइड एग्रीकल्चरल एक्टिविटी में इन्वॉल्व हैं लाइक डेयरी फार्मिंग, पोल्ट्री, तो उसका भी आपको कोई डॉक्यूमेंट्री प्रूफ देना होगा। उसके बाद में बात करेंगे इंटरेस्ट की, तो interest rates जो हैं ये कभी भी फिक्स नहीं होते हैं, ये फ्लोटिंग होते हैं, वेरी करते रहते हैं। तो जैसे कि इस टाइम जो प्रेजेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट है बैंक ऑफ बड़ौदा के, वो आपकी स्क्रीन पे भी डिस्प्ले कर रहे हैं। R L L R plus S P strategic premium plus point two five percent और टू थ्री परसेंट, मतलब ये वेरी करता है आपकी सिबिल पे। जितना रिस्क रेटिंग होगा, जितना रिस्क होगा, जितना आपका सिबिल ख़राब होगा, सिबिल स्कोर जितना कम होगा, उतना आपको ज़्यादा रेट देना पड़ेगा। और जो आर एल आर है बैंक ऑफ बड़ौदा का वो सेवन परसेंट है अभी, तो ये वेरी करता रहता है। जैसे ही आर एल आर वेरी करेगा वैसे ही आपका लोन का इंटरेस्ट रेट भी वेरी करेगा। तो आप जब भी लोन लें, आप बैंक ऑफ बड़ौदा की ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके इनका इंटरेस्ट रेट चेक कर सकते हैं, नहीं तो आप बैंक ब्रांच जाके भी आप लेटेस्ट रेट्स जो हैं जो कंफर्म कर सकते हैं। उसके बाद में जो मैं और आपको ऑलरेडी बता चुका हूं कि अगर आपका क्रेडिट स्कोर बहुत अच्छा है तो आपको कंसेशन दिया जाएगा लोन में, आपका जो रेट आपका चार्ज होगा वो कम होगा। उसके बाद में margin, जैसे कि मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं कि 90 परसेंट तक जो है बैंक फाइनेंस कर रहा है और बाकी का जो 10 परसेंट है आपको खुद से देना होगा, और उसी को margin बोला जाता है कि जो पार्ट आप खुद से पे करते हैं। फॉर एग्जांपल अगर आपकी कार 10 लाख की है, अगर आप 1 लाख खुद से पे कर रहे हैं तो 1 लाख है जो वो margin है, वो 10 परसेंट margin 1 लाख बनेगा, 1 लाख आपको खुद से देना होगा, बाकी का 9 लाख जो है आपको बैंक फाइनेंस कर देगा। अब बात करते हैं रीपेमेंट की, तो इस लोन को आपको रीपे करना होगा 84 ई एम आईज़ में, यानी कि 7 साल के अंदर आपको इस लोन को ख़त्म करना होगा। आपकी इक्वेटेड इंस्टॉलमेंट बनेगी 84 ई एम आईज़, तो आपको 84 ई एम आईज़ में इस car loan को पे ऑफ करना होगा।
उसके बाद में लोन security, जो लोन security होता है, आपका जो लोन होता है उसको सिक्योर करने के लिए बैंक अपने रिस्क को कवर करने के लिए आपकी जो कार है, आपकी कार को हाइपोथिकेट करता है। आपकी कार पे बैंक की स्टैंप लगती है, आपको आरटीओ ऑफिस में से बैंक आपकी आरसी पे नाम चढ़वाना पड़ता है बैंक का, और वो नाम तब तक रहता है जब तक कि आप लोन रीपे नहीं कर देते। तब तक तो ना तो आप कार सेल कर सकते हैं। अगर आपको कार सेल करनी है तो आपको बैंक का नाम हटवाना पड़ेगा। बैंक का नाम हटवाने के लिए आपको बैंक से एनओसी लेनी पड़ेगी। एनओसी के लेने के लिए आपको लोन रीपे करना पड़ेगा। तो इनडायरेक्टली एक तरह से बैंक का ही आपकी कार का एक तरह से मालिक रहेगा, बैंक का राइट रहेगा जब तक कि आप लोन रीपे नहीं कर देते हैं। और लास्ट में है charges, जो जो प्रोसेसिंग charges हैं point five percent of the loan amount है, मैक्सिमम टेन थाउजेंड है। ये भी वेरी करते रहते हैं, बहुत बार जो charges पे वेवर चलता रहता है, तो आप कंफर्म करते रहिए बैंक से। जैसे अभी नवरात्रि आ रहे हैं, नवरात्रि में स्पेशल डिस्काउंट्स वगैरह चलते हैं, तो मोस्टली बैंक्स के charges उस टाइम पे वेव होते हैं। उस टाइम पे अगर आप car loan को अवेल करते हैं तो आप भी दस हज़ार तक का आपका फ़ायदा करवा सकते हैं। वो डिपेंड करेगा आपकी लोन अमाउंट से। फिर भी आप कम से कम चार पाँच हज़ार के charges लेके चलिए तो वो आपको सेव हो सकते हैं। उसके अलावा एक charges और भी होते हैं, वो स्टैम्प ड्यूटी होती है। ये वेरी करती है स्टेट टू स्टेट और वो भी आपको पे करनी पड़ती है। तो ये था bank of Baroda car loan. तो दोस्तों कैसा लगा आपको आज का ये वीडियो? अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को subscribe करें। Thank you for watching.